Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Bharat is India पर। आशा करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट, एक इंटरेस्टिंग और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे मशहूर पत्रकार Arzoo kazmi जी को, जिनके स्पेशल गेस्ट होंगे Sajid Tarar साहब। तो एक जबरदस्त वीडियो होगी, इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए इंपॉर्टेंट, इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहे। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय Bharat.
ने लिखा था कि he is dangerous for pakistan. उसने साढ़े तीन साल pakistan को जिनों के साथ चलाया, काले बकरे के साथ चलाया। मुझे उनका कसूर नहीं है, उनको जो उसको लेकर आए थे उनको भी पता है 2018 में उन्होंने। अगली बात एक मैं और बा, आखिरी बात आपको इस, इस टॉपिक पे बताना चाहूंगा।
हम्म।
शहरयार आफरीदी साहब ने पिछले दिनों एक नारा लगाया था, ये तेरे बाप की पार्टी नहीं है मेरी भी पार्टी है, क्योंकि पार्टी के अंदर इंतशार शुरू है, उस पर वकीलों ने कब्जा कर लिया और जो पुराने जो लोग थे वो साइड, साइड लाइन पर बैठे थे, उनको तकलीफ है, होनी चाहिए। उन्होंने एक नारा लगाया कि ये तेरे बाप की पार्टी नहीं है। दूसरी तकरीर उन्होंने की है तो उन्होंने कहा है, मैं उसका जवाब, उन्होंने कहा कर्नल जो है वो पूरी असेंबली को मैनेज कर रहा है। अब इनको मैं इनका चेहरा दिखाना चाहूंगा कि इन, इनके अपने दौर के अंदर एक कर्नल लियाकत थे जो रिटायर थे, जो असेंबली को मैनेज करते थे, हाजिरी लगाते थे, बल्कि सारे रेजोल्यूशंस वो पेश करते थे इनके दौर में, पीटीआई के दौर में। तो उस वक्त क्यों नहीं बोले ये? उस वक्त मेरे मुर्शिद ने खुद कहा था कि मेरे दौर के अंदर बजट पास कराने के लिए भी एजेंसियां एमएनएस को उठा उठा के लाती थी। उस वक्त क्यों नहीं बोले ये? कर्नल लियाकत के खिलाफ क्यों नहीं आवाज उठाई उन्होंने? आज ये उठा रहे हैं। आज के जर्नल अगर तुम्हें पसंद नहीं तो अपने जर्नल्स के बारे में बात क्यों नहीं करते जो तुम्हें लेकर आए थे? इस वक्त आरजू जो मैं, मैं आपको बातें बता रहा हूं, देखें जो पार्टी जहाज को लेकर साढ़े तीन तीन सौ लोगों को, हाजियों को, उमरे वालों को जलीलो ख्वार कर रही है, उसको पहले ही pakistan में लोग पसंद नहीं करते, उन्हें पता है हमारा वोट बैंक नहीं। मैं ये पूछना चाहता हूं, ये प्राइम मिनिस्टर मुल्क के लिए अच्छे फैसले कैसे कर सकते हैं जब इनके एडवाइजर इनको बता रहे हैं कि पीआईए का जहाज लेके चलो यहां से जद्दे की फ्लाइट और इसको मदीना ले जाओ, और फिर वापसी की फ्लाइट इस्लामाबाद की बजाय लाहौर ले जाओ। ऐसे एडवाइजर हैं इनके ये। अगर एक जहाज की फ्लाइट को मैनेज नहीं कर सकते तो pakistan को किस तरह मैनेज करेंगे? लेकिन इनका कसूर नहीं है, कसूर उनका है जो इनसे करवा रहे हैं।
तो सर अब तो लोग हाथ ही जोड़ेंगे इनको कि भाई प्राइवेट जेट में ही चले जाओ, हमें माफ कर दो, आम फ्लाइट से ना जाओ।
नहीं, हाथ के तो जेट, अब, अब जेट कहां से आएंगे? ये आठ बिलियन डॉलर अमेरिकन देंगे तो पता नहीं उसके, उसके ही जेट उड़ेंगे। बाकी तो हालात आपको पता है जो इस वक्त जा रहे हैं pakistan के फाइनेंशियल हालात हैं, लोग मजाक उड़ाते हैं, जोक सुना रहे हैं वाशिंगटन डीसी के अंदर, दूसरे हर कैपिटल के अंदर आप मजाक बन चुके हैं। और तीसरा मैंने ईद के हवाले से आपसे कहना था, देखें कितने अफसोस की बात है, मैंने कल देखा बीबीसी के ऊपर लिखा था जी, किसी ने आर्टिकल लिखा है कि फलस्तीन को सपोर्ट करें, आप अपने हाथों पे मेहंदी से फलस्तीन लिखें, इस तरह फलस्तीन बचेगा ये। आपने तालीम से इनकार है आपका, आपका तालीम से आप भाग रहे हैं। नोबेल प्राइज मैंने आपको बताया दो बिलियन के पास सिर्फ पंद्रह है, दो साइंटिस्ट हैं उसमें से सिर्फ दो साइंस के रिलेटेड है। आप अपने हाथों पे फलस्तीन लिखने से आपका क्या हाल है? फलस्तीन बच पाएगा? पंद्रह मिलियन पंद्रह मिलियन ज्यूज हैं, दो सौ से ज्यादा उनके नोबल पीस प्राइसेस हैं, नो not peace prize, पंद्रह दो सौ से ज्यादा नोबल प्राइजेस, और अपना वो कहते हैं जब तक हम अपना टारगेट अचीव नहीं करेंगे, तैतीस चौंतीस हजार वो मार चुके हैं, कहते हैं हम नहीं रुकेंगे। और ये सिर्फ ये गाजा की बात नहीं है, हर इस्लामिक कंट्रीज गाजा, हर इस्लामिक कंट्रीज ना कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं, ना ह्यूमन राइट्स हैं, ना वहां पे इलेक्शन है, ना कोई कॉन्स्टिट्यूशन है, ना असेंबली है, ना शराफत है, ना करेक्टर है, ना फ्यूचर है। आप बता देना मुझे कि कौन सा इस्लामिक कंट्री है जो इस वक्त ग्रोथ करेगा, आगे चलने की सलाहियत रखता है, तकाजे पूरे। टर्की के हालात आप देख रहे हैं, क्या हालात। दो, दो ममालिक इस वक्त इस्लामी वर्ल्ड को लीड करने की, की ख्वाहिश रखते हैं, सऊदी अरेबिया और टर्की। सऊदी अरेबिया के हालात देख लें आप, वो तो कहते हैं ना, वो तो they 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 run these countries like it's my father's property. वहां पे तो जितने इंसान रहते हैं वो तो प्रॉपर्टी है किंग की। सजाएं सिर्फ उन्होंने छोटे लोगों के लिए रखी हैं, जो पाकिस्तानी, बंगाली और इंडियन जो स्मगलिंग में पकड़ के हर फ्राइडे वाले दिन वहां पे एक, एक शो किया जाता है, गर्दनें और हाथ काटे जाते हैं सिर्फ गरीब लोगों के। जो बीस हजार वहां पे रॉयल फैमिली है उनके लिए कोई कानून नहीं है। इस्लाम अपनी मर्जी का है, जिस जिस वक्त मोड़ तोड़ के जो मर्जी कर ले जी, इतने फतवे हैं, इतने स्कूल ऑफ थॉट्स हैं, जब मर्जी उसको चेंज कर ले, जो मर्जी चेंज। अब मैं उसके अगली बात बता, तीन किस्म की नमाज की ईदें हो रही हैं, तीन किस्म की। मैं ईद के हवाले से, आज हमारा ईद का शो है, करना चाहिए।
जी, जी। हुँ।
तीन किस्म की नमाजें पढ़ी जा रही है। ट्वेंटी फाइव परसेंट मुसलमान सऊदी अरेबिया के साथ ईद कर रहे हैं, फिर फिर खिलाफत खिलाफत थी टर्की की, फिर ट्वेंटी फाइव परसेंट जो है वो टर्की के साथ ईद कर रहे हैं, फिर बाकी जो बचे हैं वो ईरान के साथ, शिया है वो ईरान के साथ ईद कर रहे हैं। ये तो ईद के हालात है। और मैं यहां पे अर्ज करना चाहूंगा आपको, फ्यूचर इराक के लोगों को इन्होंने जब कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेम कर रहे थे अमेरिकन इराक का, तो इन्होंने इराक के सारे उलमा और सारे पॉलिटिशियन को इकट्ठा किया। वो सारा दिन मेन्यू पे लड़ते थे, आइसक्रीम के फ्लेवर्स पे लड़ते थे।
इराक के फ्यूचर पे नहीं लड़ते थे, कॉन्स्टिट्यूशन पे नहीं लड़ते थे। तो जब ये ये कहां हम जा रहे हैं, क्या वजह क्या है, क्यों नहीं हम सोचते कि हम पढ़ें लिखें? सबसे बड़ी बात, मैं आज आज गारंटी कर, गाजा का सोल्यूशन मैं आज बता देता हूं, गाजा का सोल्यूशन है, मैं कहता हूं इन फलस्तीनियों को चाहिए कि जिस तरह इसराइल कहता है वैसे कर लें, सर नीचे करके 20 साल अपने बच्चों को मैथ पढ़ा लें, इंग्लिश पढ़ा लें,
हुँ।
अपनी कामयाबी के साथ ये रिवेंज ले लें। मैं Bharat में सिर्फ और सिर्फ इस वजह से खुश हूं, कॉलोनियलिज्म का, हिंदुओं के हॉलोकॉस्ट का जो बदला ले रहे हैं तालीम के साथ, मैं उस पर खुश हूं, क्योंकि हम तो ये लेने की सलाहियत नहीं रखते। हमारे लिए तो हमें बताया जाता है हमारा हीरो गौरी है, अब्दाली है, फलाना है, गजनी है, जो कि नहीं है। मैं तो नहीं उनको हीरो मानता। ओप्रेसर थे, हमें इन्वेडर थे, मारते रहे, हमारा कल्चर तबाह कर दिया उन्होंने, हमारी आइडेंटिटी खत्म कर दी। लेकिन Bharat ने लिया बदला, मैं खुश हूं इस पे, भारतीयों पे खुश हूं इस बात पे। लेकिन खुदा रहा उनको भी थोड़ा सोचना चाहिए। मेरे मैं एक चीज जो बा, बार बार स्मेल करता हूं उसकी वजह ये होती है, एक लफ्ज इस्तेमाल होता है ग्रोइंग पेन्स। ग्रोइंग पेन्स में जब आप घमंड में आ जाते हैं, जब आप गरूर में आ जाते हैं, जो कि मैं समझता हूं कि अच्छी चीज नहीं होती ना करेक्टर के लिए ना किसी मजहब में, तो उसमें आके ग्रोइंग पेन्स में आके कई दफा आप गलत फैसले ले लेते हैं बहुत जल्दी, और उसमें कई दफा परेशानियां बन जाती हैं। इस वक्त Bharat को चैलेंजेस सामने पड़े हैं। सबसे बड़ा चैलेंज चाइना का ग्रो करना इस रीजन के अंदर, और वो करप्शन का पैसा हर कंट्री के अंदर फेंक रहा है चाइना। मैं ये कई दफा सोचता रहता हूं, मेरी नजर में Bharat को चाहिए कि अपना सर नीचे करके तरक्की की तरफ जाता रहे। मैं उनका जो नया आइडिया जो उनका है, बल्कि जो दो लोगों ने उस पर बात की थी, मोदी जी ने बिल गेट के साथ बैठ के बात की थी कि डिजिटल रेवोल्यूशन में Bharat तरक्की करना चाहता है, आगे जाना चाहता है। पहले भी उनकी लीड मौजूद है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन जो माइक्रोसॉफ्ट और इस वक्त गूगल वालों ने, जो सीईओ जो भारतीय हैं, उन्होंने जो वादा किया है कि हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के स्पेशलिस्ट पैदा करेंगे और Bharat उसमें लीड करना चाहता है, मेरे ख्याल में उस, उसको फोकस रखना चाहिए।
हुँ।
Take your your success is the revenge from the world. This is what आपकी तरक्की, आपकी कामयाबी, ये सबसे बड़ा इंतकाम होता है।
बिल्कुल। हुँ।
और मैं that's what I believe in. और मैं चाहूंगा मैं चाहूंगा कि पाकिस्तानी और मुसलमान बच्चे भी जो इस वक्त दुनिया में जलीलो ख्वार, मैं इस पे एक और ऐड भी चीज करना चाहूंगा। मैंने एक दफा एक अपने जूइश फ्रेंड से यहां पूछा, मैंने कहा यार are you genetically superior than the other humans? Are you how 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 you guys have come to this level कि 15 मिलियन लोग इस वक्त पूरी दुनिया को चला रहे हैं, how it is? उसने एक बड़ी मजे की बात बताई, डॉक्टर था खुद, आरजू, आज से ये 25 साल 20 साल उसने मुझे, पहले की बात है, उसने मुझे कहा कि हम जिस जितना हम इस दुनिया में जलीलो ख्वार हुए हैं, कोई भी कौम इतना जलीलो ख्वार होगी तो वो तरक्की कर जाएगी।
मेरा ख्याल है कि मुझे लग रहा है कि जिस तरीके से हम जलीलो ख्वार हो रहे हैं दो बिलियन, मैं तो खैर बड़े अरसे से pakistan के लिए भी यही समझता था कि अब इससे नीचे नहीं जाएगा, इसके बाद रिबाउंड पे आके ऊपर आना शुरू हो जाएगा। इसी तरह से मैं समझ रहा हूँ कि आज अगर देखें तैतीस चौंतीस हजार इस वक्त मारे जा चुके हैं फलस्तीनी, और हर कंट्री के वो तो वहां मारे जा चुके हैं। आप pakistan के हालात देख लेना, आप अपने आप हालात देख लेना, जितनी महंगाई होगी आप, आपके मुल्क के अंदर लॉ एंड ऑर्डर खराब होगा, डाके बढ़ेंगे, एक दूसरे के
पढ़ भी रहे हैं सर, पढ़ रहे हैं अब तो।
दूसरा गोश्त खाएंगे। लेकिन इसमें मैं ये यही कहता हूं कि अब इससे आगे जाने की गुंजाइश नहीं है, तो खुदारा टर्न लें। आपकी बचत सिर्फ और इंग्लिश और मैथ में है, और इसको उसके अलावा कोई आपके पास तीसरा ऑप्शन मौजूद नहीं है बिल्कुल। और इसमें मैं ये मैं बल्कि मेरी ख्वाहिश है कि सर नीचा करके आप तरक्की की तरफ जाएं।
तो आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह।